नहीं हिल सकता। और इस डी पॉइंट पे एक बाह्य बल पी कार्य कर रहा है, तो इसका जो डिफॉर्मेशन है A D dash C dash और बी, जब इस रूप में डिफॉर्मेशन होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? शियर स्ट्रेस। और जैसे हमारा जो टेंसाइल स्ट्रेस था उसका डिफॉर्मेशन कैसे होगा? ये जैसे हमारा एक, ये एक बॉडी है, इस पे बाहर की ओर एक फोर्स कार्य कर रहा है, तो इसका डिफॉर्मेशन कुछ इस टाइप का होगा, जिसमें इसका जो लेंथ होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। ये क्या है? टेंसाइल। और कंप्रेसिव, कंप्रेसिव में डिफॉर्मेशन कैसे होगा? ये जैसे हमारा बॉडी है ए बी, इसमें इसके बॉडी के अंदर की ओर फोर्स पी कार्य कर रहा है, तो इसका डिफॉर्मेशन कैसा होगा? कुछ इस टाइप का होगा, जिसमें इसका लेंथ जो है वो डिक्रीज होगा, ए डैश बी डैश। इसका जो ओरिजिनल लेंथ था वो था एल, और जो डिक्रीज होने के बाद जो इसका जो लेंथ है वो क्या होगा? एल डैश। अब हम नॉर्मल, नॉर्मली टेंसाइल और कंप्रेसिव को कुछ इस प्रकार समझते हैं। जैसे हमारे पास एक पेन है, मान के चलिए ये एक बॉडी है, ठीक, इसके दोनों एंड को कुछ इस प्रकार पकड़ा मैंने और इसको बाहर की ओर खींच रहा हूँ दोनों एंड को, तो इसके बॉडी के अंदर जो इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स है वो जो प्रोड्यूस हो रहा है, जब मैं इसको किस कंडीशन में बाहर की ओर खींच रहा हूँ उस कंडीशन में, तो वो जो फोर्स इसके बॉडी के अंदर एक्ट कर रहा है वो कौन सा होगा? टेंसाइल होगा। और जस्ट इसके अपोजिट अगर मैं इसको कंप्रेस करता हूँ, मतलब जो फोर्स है वो किस साइड एक्ट कर रहा है? बॉडी के अंदर की ओर, इसको दबाने की कोशिश कर रहा है। उस कंडीशन में इस बॉडी के अंदर जो भी इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स प्रोड्यूस हो रहा है वो कौन सा होगा? कंप्रेसिव स्ट्रेस। और जब हमारा।